जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल स्टूडेंट POINT VD में। तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो हम फिजिक्स का 25 days crash course कर रहे हैं और आज हमारा डे नंबर 18 है। इससे पहले हमने डे नंबर 17 तक अपनी सारी वीडियोस कंप्लीट कर ली है और हम डे 18 में पढ़ने वाले हैं dual nature of matter and radiation के बारे में। ये भी एक प्लस टू का चैप्टर है। तो शुरू करते हैं हम आज की चैप्टर। ठीक है दोस्तों, तो dual nature of radiation, matter and radiation के बारे में हम आज पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे इसमें कि वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू कितनी होती है, one point six into ten power minus nineteen joule. ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन दो या तीन बार रिपीट आ चुका है। जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू होती है वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की, वो होती है हमारे पास one point six into ten raise power minus nineteen joule रहती है। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट की यूनिट क्या रहती है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वोल्ट की यूनिट रहती है हमारे पास एनर्जी। ठीक है, अब ड्यूल नेचर का मतलब क्या है? ड्यूल नेचर का यहाँ पे मतलब है कि matters can have particle as well as wave. मतलब जो हमारे पास मैटर्स होता है वो या तो पार्टिकल्स के फॉर्म में होगा, ठीक है, या तो आपकी वेव के फॉर्म में होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे पास क्या बोलता है, ड्यूल नेचर का मतलब है कि मैटर जो होगा वो या तो पार्टिकल के फॉर्म में होगा और वेव की फॉर्म में होगा। जब पार्टिकल की फॉर्म में होगा तो हम वो पार्टिकल की फॉर्म में किस वे में होता है दोस्तों, फोटोन्स की वे में। ठीक है, फोटोन्स का मतलब होता है कि एक स्मॉल स्मॉल पैकेट्स जैसे होते हैं हमारे पास एनर्जी के, उसको हम क्या बोलते हैं, फोटोन्स बोलते हैं। ठीक है, जैसे हमारे पास सूर्य की ये रोशनी आई, या तो वो वेव की फॉर्म में आई, या तो ऐसे आएगी रोशनी, या वो स्मॉल पैकेट्स में आती है जिसको बोलते हैं हम फोटोन्स। ठीक है, जो हमारे पास छोटे छोटे पैकेट्स होते हैं इनको बोलते हैं हम फोटोन्स। ठीक है, तो हमारे पास पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट क्या होता है, या तो फोटोन्स की उसमें होगा। ठीक है, और फोटोन्स क्या होते हैं, photons is a packet of energy और quantum of energy ejected at the speed of light, जो स्पीड ऑफ लाइट से इजेक्टेड होते हैं और छोटे स्मॉल स्मॉल पैकेट होते हैं किसके, एनर्जी के। ठीक है, तो दोस्तों ये वाला रिलेशनशिप आपने देख बहुत बार पढ़ा भी होगा पहले, E is equal to H upon nu. ठीक है, क्या रिलेशनशिप है, is E is equal to H upon nu. ठीक है, और एक और रिलेशनशिप आपने पढ़ा होगा, ठीक है, एक और रिलेशनशिप अगर आपने पढ़ा होगा तो रिलेशनशिप हमारे पास C is equal to H upon nu. ये मैंने अपनी प्रीवियस ईयर वीडियोस में पढ़वाया था कि जो सी इज इक्वल टू वो किसके बराबर होता है, एच अपॉन न्यू के बराबर होता है। यहाँ से हमारे को न्यू की वैल्यू निकल जाएगी। न्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी दोस्तों, हमारे पास न्यू, न्यू की वैल्यू आ जाएगी अपॉन सी अपॉन एच, हमारे पास क्या आ जाएगी, न्यू की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि इस एच को हम कहाँ ले जाएंगे, परे। ठीक है, अब वैल्यू भर दो, E is equal to H nu था। ठीक है, अब न्यू की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, ई इज इक्वल टू क्या बन गया, एच, न्यू की वैल्यू क्या थी, सी अपॉन न्यू की वैल्यू क्या थी हमारे पास, सी अपॉन क्या थी, लैम्डा, तो इसकी क्या आ जाएगी, एच सी अपॉन लैम्डा। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपको समझ आ गया। इसमें एच क्या है, जो हम यहाँ पे एच लेते हैं इसको बोलते हैं हम प्लैंक्स कांस्टेंट। क्या लेते हैं हम, प्लैंक्स कांस्टेंट रहता है ये एच हमारा। ठीक है, और इसकी वैल्यू होती है हमारे पास six point six three into ten is power minus thirty four joule रहती है, ठीक है दोस्तों। वैल्यू हमेशा इंपॉर्टेंट रहती है, वैल्यू आप लर्न कर लो या एक जगह इन सब वैल्यू को लिख लो, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। तो एच की वैल्यू कितनी रहती है हमारे पास, एच की वैल्यू रहती है हमारे पास six point six three into ten is power minus thirty four joule रहती है, ठीक है। और अब देखो दोस्तों, अभी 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 एक एक्सप्रेशन निकाला था, E is equal to H C upon lambda निकाला था, ठीक है। अब एच की वैल्यू भी हमारे को पता है, सी की वैल्यू भी पता है। अगर एच की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास six point six two into ten is power minus thirty four multiply C की वैल्यू कितनी होती है, सी होती है speed of light into three into ten is power eight metre per second upon lambda. जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो दोस्तों ये आता है हमारे पास ई की वैल्यू आ जाती है हमारे पास one two four zero electron volt upon lambda, ठीक है। तो कई बार हमारे पास यहाँ से भी वैल्यू, यहाँ से भी हमारे पास क्या है, न्यूमेरिकल आ जाता है, ठीक है। ये वैल्यू भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है। नेक्स्ट हम एक न्यूमेरिकल करेंगे, ठीक है, सिंपल सा न्यूमेरिकल है, ठीक है। क्वेश्चन HPTET में हमेशा सिंपल से न्यूमेरिकल आते हैं। तो न्यूमेरिकल हमारे पास इस तरह से है कि wavelength of radiation, wavelength of radiation of frequency is hundred hertz. हमारे को क्या दी है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है, हंड्रेड हैजर्ड, हर्ट्ज, सॉरी दोस्तों हैजर्ड मैं बार बार रिपीट करता हूँ, मैं यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ। हर्ट्ज क्या दी है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी का मतलब है न्यू दे रखा है, न्यू कितना दे रखा है, हंड्रेड हर्ट्ज दे रखा है, ठीक है। तो हमारे पास रिलेशनशिप क्या था, अभी अभी हमने पढ़ा C is equal to lambda upon nu, ठीक है, ये न्यू होता है दोस्तों, E C upon lambda upon nu, ठीक है। यहाँ से हमारे को क्या निकालना, वेवलेंथ निकालनी। वेवलेंथ क्या होती है, लैम्डा रहती है तो लैम्डा इज इक्वल टू क्या आ जाएगी, सी अपॉन न्यू आ जाएगा। लैम्डा कितना आ जाएगा, सी अपॉन न्यू आ जाएगा। तो सी की वैल्यू क्या रहती है, three into ten is power eight, nu की वैल्यू कितनी, हंड्रेड, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे इनको, three into ten is power eight है, हंड्रेड को क्या लिख सकते हैं हम, टेन इज पावर टू लिख सकते हैं। जब हम इसको ऊपर ले जाएंगे तो क्या बन जाएगा, three into ten is power eight into ten is power minus two, ठीक है। तो इनकी पावर जब बेस सेम होते हैं तो पावर ऐड हो जाती है, तो एट में से टू गए प्लस माइनस सिक्स आ जाएगा, तो three into ten is power six इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर है, ठीक है। अब वेव NATURE OF MATTER के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, अभी फोटॉन्स के बारे में पढ़ा था कि जब हमारे पास मैटर क्या पार्टिकल्स के फॉर्म में होता है तो उसको क्या बोलते हैं, हम फोटॉन्स बोलते हैं। अब हमारे पास जो लाइट है वो वेव की फॉर्म में है, ठीक है, उसको हमारे को डिस्क्राइब करती है डी ब्रॉगली वेवलेंथ, ठीक है दोस्तों। डी ब्रॉगली वेवलेंथ हमारे पर डिसाइड करती है, तो इसको हम फाइंड आउट करेंगे। इसको कैसे निकलते हैं, हमने अभी रिलेशन पढ़ा E is equal to H upon nu, ये पढ़ा था अभी अभी, E is equal to H upon nu, where E is equal to M C square भी हमने पढ़ा है, ठीक है। आइंस्टाइन थ्योरी भी बोलते हैं, E is equal to M C square, मतलब अगर दोनों एनर्जी सेम, ये दोनों चीज़ें सेम है तो ये दोनों चीज़ें भी क्या होगी, सेम है, ठीक है। मतलब एच न्यू किसके बराबर हो जाएगा, एम सी स्क्वायर के बराबर हो जाएगा, ठीक है। एच न्यू किसके बराबर हो जाएगा, एम सी स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। तो अभी हमने न्यू की वैल्यू निकाली थी, न्यू की वैल्यू क्या थी, सी अपॉन लैम्डा थी, यहाँ पे देख लो दोस्तों, अगर इसको न्यू को परे ले जाएँगे तो न्यू की वैल्यू निकल जाएगी, तो क्या बन जाएगी, सी अपॉन लैम्डा बन जाएगी, ठीक है। तो न्यू की वैल्यू भर देंगे हम सी अपॉन लैम्डा, तो क्या बन जाएगा, H C upon lambda which is H C upon lambda which is equal to M C square, ठीक है। यहाँ पे दो सी है तो एक सी से एक कट जाएगा, क्या बन जाएगा, H upon lambda is equal to M C बच जाएगा, ठीक है। यहाँ से अगर आपको लैम्डा की वैल्यू निकालनी है तो लैम्डा की वैल्यू क्या हो जाएगी, लैम्डा परे चल जाएगा और एम सी नीचे चल जाएगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, H upon M C which is equal to lambda is equal to H upon M C. तो यही हमारे पास रिलेशनशिप रहता है, ठीक है। Lambda is equal to H upon M C रहता है, देखो लो दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। एम सी का मतलब क्या है दोस्तों, ठीक है, एम सी का मतलब हमारे पास इसको हम पी भी लिख सकते हैं, ठीक है। क्या लिख सकते हैं, मोमेंटम, क्या बोलते हैं, पी भी लिख सकते हैं, लीनियर मोमेंटम। तो ये क्या बन जाता है, lambda is equal to H upon P बन जाता है, ठीक है। पी क्यों लिख सकते हैं, आपने रिलेशनशिप पढ़ा होगा, P is equal to M V, mass into velocity होता है, लीनियर मोमेंटम क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी होता है, हमने प्रीवियस ईयर वीडियोस में पढ़ रखा है, ठीक है। तो जब हम सी भी क्या है, एक प्रकार से वेलोसिटी है, तो हम सी की जगह क्या लिख लेते हैं, वी लिख लेते हैं, तो क्या बन जाएगा, H upon H upon M V बन गया। तो एम वी क्या होता है हमारे पास, पी के बराबर होता है, ठीक है। तो ये क्या बन गया, lambda is equal to H upon P बन गया, ठीक है। और पी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, एम वी लिख सकते हैं, मतलब lambda is equal to H upon M V लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। कन्फ्यूजन नहीं होना है, सिंपल सा है ये, ठीक है, इतना इसमें कुछ है नहीं मुश्किल, ठीक है। अब हमारे पास रिलेशनशिप आ गया, क्या रिलेशनशिप आ गया हमारे पास, रिलेशनशिप आ गया हमारे पास lambda is equal to H upon M V, ठीक है। तो ये किस पे डिपेंड कर रहा है, एम पे एक डिपेंड पे कर रहा है, ठीक है। तो जो हमारे पास वेवलेंथ तो किस पे डिपेंड करती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एम, और wavelength is inversely proportional of velocity. मतलब जैसे जैसे हम मास को बढ़ाएँगे वैसे वैसे वेवलेंथ कम होती रहेगी, या जैसे जैसे हम वेलोसिटी को बढ़ाएँगे वैसे वैसे वेवलेंथ क्या होती रहेगी, कम होती रहेगी। ये हमारे को यहाँ से पता चला, इस वाली इक्वेशन से पता चला। इसी को हम डी ब्रोगली इक्वेशन भी बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। इससे क्वेश्चन आया हुआ है, जब हम डी ब्रोगली वेवलेंथ का रिलेशनशिप निकालेंगे पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, वी, ठीक है। तो रिलेशनशिप होता है हमारे पास lambda is equal to lambda is equal to twelve point two seven, दोस्तों डेरिवेशन से आया है, under root V multiply angstrom A dot, ठीक है। यहाँ पे ए डॉट लिखा है, इसका मतलब क्या है, एंगस्ट्रॉम में होगा आंसर, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी रहती है एंगस्ट्रॉम की, ten is power minus ten metre रहती है, ठीक है दोस्तों। ये भी हमने प्रीवियस ईयर वीडियोस में कर रखा है, ठीक है। तो अगर वेवलेंथ डी ब्रोगली वेवलेंथ का रिलेशनशिप निकालना हो पोटेंशियल डिफरेंस से, तो आप कैसे निकालेंगे, lambda is equal to twelve point two seven upon under root V is equal to angstrom, ठीक है।
तो ये हमारे पास रिलेशनशिप रहता है पोटेंशियल डिफरेंस का, ठीक है। तो एक आधा न्यूमेरिकल और कर लेते हैं। न्यूमेरिकल हमारे पास what is the de Broglie wavelength of bullet of mass of 0.04 kg travelling at the speed of 1.0 kilometre per second, ठीक है। तो हमारे पास क्या दे रखा है, पहले दोस्तों जो जो चीज़ें दे रखी होती है वो हमेशा लिखनी होती है, ठीक है। तो मास दे रखा है, एम दे रखा है, कितना दे रखा है, zero point zero four zero K G में दे रखा है, ठीक है। स्पीड दे रखी है, स्पीड मतलब वेलोसिटी दे रखी है कितनी, वन किलोमीटर, ठीक है। तो किलोमीटर को मीटर बनाएंगे तो कितना बनेगा, वन किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, थाउजेंड मीटर, ठीक है। तो थाउजेंड मीटर पर सेकंड क्या आ जाएगी, इसकी वेलोसिटी आ जाएगी, ठीक है। मास कितना आ गया, जीरो पॉइंट जीरो फोर आ गया, वेलोसिटी कितनी आ गई, थाउजेंड मीटर पर सेकेंड आ गई, ठीक है। रिलेशनशिप हमने पढ़ रखा है, ठीक है। डी ब्रॉगली वेवलेंथ क्या बोलता है, ठीक है, अभी अभी पढ़ा हमने कि lambda is equal to H upon M V, यही पढ़ा, ठीक है। Lambda is equal to H upon V पढ़ा। एच की वैल्यू क्या रहती है, एच की प्लैंक्स कांस्टेंट कितनी रहती है, six point six two into ten raise power minus thirty four upon mass कितना आया, मास अभी किया zero point zero four multiply velocity कितनी रहती है, थाउजेंड, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे, देख लो दोस्तों यहाँ पे सॉल्व आपको ही करना पड़ेगा, जितनी ज़्यादा आप सॉल्व करोगे उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी, ठीक है दोस्तों। सबका अपना अपना अलग तरीका होता है सॉल्व करने का, तो आप जितना हो सके सॉल्व खुद किया करें। तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जब इसको सॉल्व करके आ जाएगा हमारे पास one point six six into ten power minus thirty five metre, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, एक और न्यूमेरिकल हम करेंगे यहाँ पे। न्यूमेरिकल है calculate the momentum of electron if the wavelength is two angstrom. Wavelength दे रखी है हमारे पास, वेवलेंथ क्या होता है हमारे पास, लैम्डा, ठीक है। लैम्डा दे रखा कितना, टू एंगस्ट्रॉम, ठीक है। प्लैंक्स कांस्टेंट सिक्स पॉइंट इतना दे रखा, मास इतना है, ठीक है। और हमारे पास क्या निकालना है, मोमेंटम निकालना है, ठीक है। मोमेंटम निकालना है तो lambda is equal to relationship क्या था, lambda is equal to H upon P, यही पढ़ा हमने। यहाँ से हमारे को क्या निकालना, मोमेंटम निकालना है, तो पी को पर ले जाएंगे, लैम्डा को नीचे आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, P is equal to H upon lambda आ जाएगा, ठीक है। एच क्या होता है, प्लैंक्स कांस्टेंट, लैम्डा की वैल्यू दे रखी है, कितनी दे रखी है, वेवलेंथ की वैल्यू टू एंगस्ट्रॉम, भर दो वैल्यू। एच की वैल्यू कितनी होती है, six point six two six into ten raise power minus thirty four upon यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू कितनी दे रखी, टू टू दे रखी है। तो अगर एंगस्ट्रॉम को किस में चेंज करना, मीटर में चेंज करना हो, टू एंगस्ट्रॉम दे तो किन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टेन इस पावर माइनस टेन से करना पड़ेगा, क्योंकि अभी अभी मैंने बताया एंगस्ट्रॉम की वैल्यू क्या होती है, टेन इस पावर माइनस टेन, तो वही हमने इधर लिखा है, ठीक है। तो क्या लिख लिया इधर, two is to ten is power minus ten लिख लिया, ठीक है। जब हम इसको सॉल्व करेंगे ये ऊपर चल जाएगा, ठीक है, तो प्लस के टेन बन जाएंगे, तो अगर ऊपर चल गए प्लस के टेन तो प्लस बेस सेम हो जाएंगे, बेस सेम हो जाएंगे तो प्लस माइनस हो जाएगा, थर्टी फोर में से दस गए तो ten is power minus twenty four हो जाएगा। जब हम इसको टू से काटेंगे, काट लो, टू थ्री जा सिक्स पॉइंट टू थ्री जा सिक्स पॉइंट टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स, मतलब थ्री पॉइंट थ्री वन थ्री, ठीक है। तो ये सिंपल सा इसकी कैलकुलेशन थी, तो कितना आ जाएगा, three point three one three into ten is power minus twenty four kilo ग्राम, ठीक है, के जी में आ जाएगा आंसर। तो ये इसका आंसर था मोमेंटम का, ठीक है, सिंपल सा था, वैल्यू पुट करनी थी। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने नोट ले रखा है, नोट हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है दोस्तों हर बार की तरह। तो wavelength is equal to, wavelength की बात करें तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है एनर्जी के, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है दोस्तों। वेवलेंथ हमेशा किसकी इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहती है, एनर्जी के, मतलब lambda is inversely proportional of one upon E, ठीक है दोस्तों, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, इससे बहुत बार क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और अगर आपको हमारी वीडियो सम-, पसंद आ रही है या समझ आ रही है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और ज़रूर शेयर करना अपने दोस्तों को, ठीक है दोस्तों। आपकी छोटी सी सब्सक्राइब और शेयर करने से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, मन करता है और वीडियोस बनाए हम, ठीक है। तो हमारे पास रिलेशनशिप क्या था इसका, lambda is inversely proportional to one upon E, ठीक है। तो ये हमारे पास रिलेशनशिप रहता है। अगर मतलब एनर्जी ज़्यादा होगी तो वेवलेंथ क्या होगी, एनर्जी ज़्यादा होगी तो वेवलेंथ क्या होगी, कम होगी, ठीक है। अगर वेवलेंथ ज़्यादा है तो एनर्जी क्या होगी, हमेशा कम रहेगी। इसीलिए violet of photons is more energy than red, ठीक है, क्योंकि वॉयलेट, इन रेड और वॉयलेट में वेवलेंथ किसकी ज़्यादा है, रेड की वेवलेंथ ज़्यादा होती है, रेड की वेवलेंथ ज़्यादा होती है तो एनर्जी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। वॉयलेट की वेवलेंथ क्या होती है, कम रहती है, ठीक है, तो एनर्जी क्या होती है, ज़्यादा होती है। इसलिए वॉयलेट कलर के फोटोन्स में क्या हमारे पास मोर एनर्जी होती है, किससे, रेड से, ठीक है। कई बार इस वे में क्वेश्चन आ जाता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वॉयलेट ऑफ फोटोन्स और रेड, रेड फोटोन्स में किसकी एनर्जी ज़्यादा रहती है, तो वेवलेंथ किसकी ज़्यादा है, रेड की ज़्यादा है तो एनर्जी किसकी कम होगी, रेड की कम होगी, ठीक है। और वॉयलेट कलर की वेवलेंथ क्या है, कम है, तो एनर्जी किसकी ज़्यादा होगी, वॉयलेट कलर की, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास डी ब्रोगली एनर्जी ऑफ और एनर्जी रिलेशनशिप, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी के अगर हम निकालें तो काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। इसको ले लेते हैं हम एनर्जी रिलेशनशिप में लेंगे तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर ले लेते हैं, मतलब ई वी के बराबर ले लेते हैं, ठीक है। अब ये टू कहाँ चल गया, परे चल गया, ठीक है। तो क्या बच गया यहाँ पर, यहाँ बच गया दोस्तों M V square, M V square upon two electron volt, ये हमारे पास क्या गया, बच गया, ठीक है। अब हमने क्या किया, मल्टीप्लाई कर देना मास, इसके साथ भी मल्टीप्लाई कर देना मास, इसके साथ भी क्या कर देना, मल्टीप्लाई कर देना मास को, ठीक है। तो ये क्या बन गया, एम स्क्वायर बन गया, यहाँ पे क्या बन गया, टू एम वी बन गया, ठीक है। तो क्या बन गया है, इसके साथ जब हमने मास को मल्टीप्लाई किया तो एम स्क्वायर वी स्क्वायर, यहाँ भी हमने मास को मल्टीप्लाई किया तो क्या बन गया, टू एम बन गया ई वी, ठीक है, ये बन गया, ठीक है, M square V square upon two M E V, ठीक है। अब हमने क्या कर दिया, एम वी लिख दिया, इसका होल स्क्वायर ले लिया upon two M E V, ठीक है। ये स्क्वायर पर जाके क्या बनेगा, अंडर रूट बन जाएगा, तो कितना आएगा, M V is equal to under root two M E V, ठीक है, यही आ जाएगा ना, M V is equal to under root two M E V. और एम वी को क्या लिखते हैं हम, फोटोन्स भी लिखते हैं, मतलब पी भी लिखते हैं, तो P is equal to under root two M E V, ठीक है।
ये हमारे पास इसका आंसर वो आ जाता है, एक्सप्रेशन आ जाता है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो ये हमारे पास टू एम ई क्या रिलेशनशिप आया था, M V is equal to under root two M E V आ गया था, ठीक है। टू एम ई वी आ गया था, ई वी क्या होता है हमारे पास, एनर्जी होता है, ठीक है। तो इसको हम एनर्जी भी लिखते हैं, M V is equal to under root two M E भी होता है, ठीक है। और हमारे को पता है कि lambda is equal to H upon M nu होता है, ठीक है, एम वी होता है, lambda is equal to H upon M V होता है, lambda is equal to H upon M V होता है, ठीक है। ये हमारे को पता है, अभी हमने डी ब्रॉगली रिलेशनशिप किया, ठीक है। अब अगर हमारे को यहाँ से एम वी की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाली थी, एम वी की वैल्यू क्या है, under root two M E, तो क्या आ जाएगा, lambda is equal to H upon under root two M E V आ जाएगा, या ई वी को क्या लिखते हैं हम, ई वी लिखते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, H upon under root two M E आ जाएगा, ठीक है। लैम्डा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, H upon under root two M E, चाहे इसको हम ई वी भी लिखते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका रिलेशनशिप आ जाएगा, ठीक है। अब इस रिलेशनशिप से हमारे को पता चला, ठीक है, क्या पता चला कि अगर काइनेटिक एनर्जी सेम है, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी अगर सेम है तो क्या इफेक्ट पड़ता है हमारे पास मास का, ठीक है। तो ये क्या रिलेशनशिप था, लैम्डा इज इक्वल टू क्या रिलेशनशिप था, ये था हमारे पास H upon under root two M E, ठीक है। अगर इनकी काइनेटिक एनर्जी किसी की सेम है तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसका, lambda is inversely proportional to M, ठीक है। मतलब अगर इनकी काइनेटिक एनर्जी सेम है तो अगर मास ज़्यादा है तो वेवलेंथ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। अभी अभी हमने ये रिलेशनशिप पहले भी पढ़ रखा है, ठीक है। स्मॉल, अगर मास स्मॉल होगा तो वेवलेंथ क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, अगर वेलोसिटी स्मॉल होएगी, ठीक है। ये वाला रिलेशनशिप तो आपने सबने पढ़ा होगा अभी, lambda is equal to H upon M V, ये पढ़ा है। तो ये भी क्या है, लैम्डा इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसके, एम के, और किसके, lambda is inversely proportional of velocity के। तो जैसे जैसे हम मास को बढ़ाएँगे वैसे वैसे वेवलेंथ कम होती रहेगी, या जैसे जैसे हम मास को कम करते रहेंगे वैसे वैसे वेवलेंथ क्या होती रहेगी, बढ़ती रहेगी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे कुछ नोट है, इसको भी हम कर लेते हैं कि wavelength of matter is independent upon charge. Wavelength किस पे इंडिपेंडेंट है, चार्ज पे इंडिपेंडेंट है, ठीक है। बाकी तो सब पे डिपेंडेंट है, मास पे डिपेंडेंट है, वेलोसिटी पे डिपेंडेंट है, एनर्जी पे डिपेंडेंट है, ठीक है। अभी अभी हमने रिलेशनशिप पढ़ा, पढ़ा ना, लैम्डा इज इक्वल टू, दोस्तों बोरिंग जैसी वीडियो नहीं समझना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इन्हीं कॉन्सेप्ट से हमेशा क्वेश्चन आते हैं, यहाँ तक कि कमीशन में भी इन्हीं कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो lambda is equal to H upon E, energy वाला रिलेशनशिप पढ़ा, तो अभी हमने एक रिलेशनशिप पढ़ा था lambda is inversely proportional of energy, तो ये यहाँ पे रिलेशनशिप यहाँ पे प्रूव होता है, ठीक है। जैसे जैसे हम एनर्जी बढ़ाएँगे वैसे वैसे क्या होगी, वेवलेंथ क्या होती रहेगी, कम होती रहेगी, ठीक है। तो यही इंडिपेंडेंट किसका रहता है, चार्ज का कोई लेना देना नहीं रहता हमारे पास, किसका, वेवलेंथ पे, ठीक है। दूसरी एक और बात कि de Broglie wavelength of electron और फोटोन्स की क्या रहती है हमेशा, अगर हमारे पास de Broglie wavelength of electron और फोटोन्स क्या रहेगी, सेम रहेगी, तो उनका मोमेंटम भी क्या रहेगा, हमेशा सेम रहेगा। ये वाला क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है, तो इसलिए मैंने नोट में लिख लिया कि अगर डी ब्रोगली वेवलेंथ के हमारे पास एलिमेंट और फोटोन्स क्या, इलेक्ट्रॉन और फोटोन्स क्या सेम रहेंगे, तो मोमेंटम भी क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं हम, calculate the momentum of electron निकालना हमारे को, और de Broglie wavelength of electron according through a part of potential difference, sorry दोस्तों पार्ट मत पढ़ना इसको, पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 56 वोल्ट, ठीक है। तो हमारे पास वी की वैल्यू दे रखी है, कितनी दे रखी है, 56 वोल्ट दे रखी है, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है, ठीक है। हमारे को मोमेंटम निकालना है, तो अभी अभी हमने एक रिलेशनशिप पढ़ा, M V is equal to under root two M E V. तो एम वी को क्या लिख सकते हैं हम, लीनियर मोमेंटम लिख सकते हैं, which is equal to under root two M E V, ठीक है। तो हमारे को क्या बोला, calculate the momentum of electron, electron का मोमेंटम निकालना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन का पहले मास कितना होता है, एम कितना होता है, एम होता है हमारे पास nine point one into ten is power minus thirty one, ठीक है दोस्तों। ये हम शुरू में कर चुके हैं, मास चार्ज जो भी होता है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन्स का, ये हम शुरू में कर चुके हैं, ठीक है। तो मास कितना रहता है इलेक्ट्रॉन का, nine point one into ten is power minus thirty one रहता है, वैल्यू भर दो, P is equal to under root two M E V था, ठीक है। तो P is equal to under root two, mass कितना रहता है nine point one into ten is power minus thirty one, ठीक है। चार्ज की ई, ई का मतलब क्या है, चार्ज, तो चार्ज कितना रहता है इलेक्ट्रॉन में one point six into ten is power minus nineteen, साथ में क्या है वी, वी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 56 दे रखी है, ठीक है। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पे, ठीक है, तो हमारे पास सॉल्व करके आ जाएगा ये कितना, one point six three one into ten is power minus forty seven, ठीक है, अंडर रूट। और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा four point zero four into ten is power minus twenty four. और दोस्तों सॉल्व हमेशा खुद किया करो, अगर जितना ज़्यादा आप खुद सॉल्व करोगे उतनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी, इसलिए मैं खुद सॉल्व नहीं करवाता आपको, डायरेक्ट आंसर ही लिखता हूँ, क्योंकि जितना ज़्यादा आप खुद सॉल्व करोगे उतनी ज़्यादा आपकी क्या हो जाएगी, प्रैक्टिस होती रहेगी। तो ये क्या आ गया हमारे पास, मोमेंटम आ गया। मोमेंटम कितना आ गया हमारे पास, P is equal to four point zero four into ten is power minus twenty four kilo joule metre per second आ गया मोमेंटम। नेक्स्ट हमारे पास डी ब्रॉगली वेवलेंथ निकालनी है। तो वेवलेंथ का फॉर्मूला क्या होता है, वेव अभी हमने एक एक्सप्रेशन पढ़ा था, ठीक है, कि डी ब्रॉगली वेवलेंथ और पोटेंशियल डिफरेंस में क्या एक्सप्रेशन था, तो क्या था, lambda is equal to twelve point two seven under root V, ये रिलेशनशिप था, ठीक है। तो twelve point two seven upon V की वैल्यू की नहीं रखी है अंडर रूट फिफ्टी सिक्स, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा लग, लग एंगस्ट्रॉन में ही आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, one point six four angstrom, ठीक है। ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। तो वेवलेंथ कितनी आ गई हमारे पास, वेवलेंथ आ गई हमारे पास one point six four angstrom.
तो आज की वीडियो हमारी यहीं ख़त्म होती है दोस्तों, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, ठीक है, लाइक करना और share करना। और दोस्तों अगर आप हमारे पास इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल ही फ्री मिलने वाली है, ठीक है। और अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है HPTET से रिलेटेड तो आप हमारे पास हमारे Instagram चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां आप हमें डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं। तो thanks for watching this video.